Humanities स्ट्रीम में Short Notes बनाना अपने आप में एक आर्ट है, क्योंकि इन नोट्स को हमें कुछ इस तरीके से बनाना होता है कि सब कुछ कवर हो जाए सिलेबस का, लेकिन फिर भी ये नोट्स बड़े ना बने। लेकिन आप लोग मुझे कमेंट्स में बताते हैं कि भैया जब हम नोट्स बनाने बैठते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि हमने खुद की एक बुक लिख दी है, मतलब कुछ भी हम स्किप नहीं कर पाते हैं, कुछ भी समझ में नहीं आता है और वो Short Notes कब लॉन्ग में कन्वर्ट हो जाते हैं पता ही नहीं चलता और बाद में फिर बहुत दिक्कतें आती हैं। तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपके गुरु भैया हाजिर हो गए। आज की वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि हम Short Notes कैसे बना सकते हैं। ये नोट्स बहुत ही शानदार रहेंगे, सब कुछ इसमें हम कवर करेंगे, लेकिन फिर भी ये लॉन्ग में कन्वर्ट नहीं होंगे। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। सीधा इस वीडियो को चालू करते हैं। तो देखिए, Short Notes बनाने के लिए ना तीन बहुत ही सिंपल स्टेप्स हमें फॉलो करना पड़ते हैं। अगर ये तीन स्टेप्स हम फॉलो कर लेते हैं तो बहुत ही शानदार नोट्स हमारे बन जाते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको Political Science के एग्जाम्पल से नोट्स बनाना सिखाऊंगा, क्योंकि Political Science सब्जेक्ट ज़्यादातर बच्चों का होता है। अगर आपका Political Science सब्जेक्ट नहीं है तो बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सबसे इजी टॉपिक मैंने सिलेक्ट करा है, बहुत अच्छे से मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा और एंड में मैं आपको बाकी सब्जेक्ट्स के सैंपल भी प्रोवाइड करूंगा, तो आपको और अच्छे से सब कुछ समझ में आ जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट्स को लगता है कि पहला स्टेप होता है बुक को अच्छे से पढ़ना फिर नोट्स बनाना, लेकिन ये सरासर गलत है। पहला स्टेप निकल कर आता है एक सही Question Bank से क्वेश्चन पढ़ना। सबसे पहले जिस भी चैप्टर के हम नोट्स बना रहे हैं उस चैप्टर के बारे में हमें ये समझना बहुत ज़रूरी है कि स्कूल एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में, सीयूटी में इस चैप्टर से किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। अगर एक बार हमें ये क्लियर हो गया कि कैसे क्वेश्चन इस चैप्टर से आते हैं तो नोट्स बनाने में बहुत आसानी होती है। हमें पता चल जाता है कि किस टॉपिक के नोट्स हमें कैसे बनाना है, कितने पॉइंट्स इंक्लूड करना है, क्या हम स्किप कर सकते हैं, क्या हमें बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो पहला स्टेप निकल कर आता है जो भी चैप्टर हम सिलेक्ट कर रहे हैं नोट्स बनाने के लिए उसके क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से समझना और फिर नोट्स बनाना। तो सबसे पहले पहले स्टेप को अच्छे से करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर अभी मेरे पास Class 12 की Political Science की गुरुकुल बाय ओसवाल की Question Bank है। तो सबसे पहले जिस चैप्टर के हम नोट्स बना रहे हैं उसके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। मैंने बहुत सारी वीडियोस में आपको गुरुकुल बाय ओसवाल के बारे में बताया है, ये Question Bank बहुत ही अच्छी है। तो आज मैं आपको the end of bipolarity chapter के नोट्स के एग्जाम्पल से समझाऊंगा, तो मैं इसके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेता हूँ। तो ये सेम चीज़ आपको करना है, आप एक एक पेज में इसके सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। Highlight the consequences of shock therapy, what is meant by shock therapy. देखिए, दो क्वेश्चन शॉक थेरेपी रिलेटेड है, मतलब ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है।
ऐसे ही देखिए यहाँ पर ये शॉर्ट आंसर दिए हुए हैं, फिर आगे लॉन्ग दिए हुए हैं, फिर गुरुकुल बाय ओसवाल में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी देखने को मिल जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए what do you mean by shock therapy, तो एक चीज़ तो क्लियर हो गई कि शॉक थेरेपी तो हमें करना ही करना है। फिर explain any four factors that were responsible for the disintegration of the USSR, मतलब फैक्टर्स भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये हमें देखना है। ऐसे ही हम सारे क्वेश्चन देखते जाएंगे एक एक करके, इससे हमें ये एकदम क्लियर हो जाएगा कि इस चैप्टर से कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। गुरुकुल बाय ओसवाल अगर आपने नहीं ली है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, आप मार्केट से भी ले सकते हैं, ले लीजिए। ये Question Bank बहुत ही अच्छी है। तो सबसे पहले क्वेश्चंस देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगले स्टेप की तरफ आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद हम सेकंड स्टेप की तरफ आगे बढ़ेंगे। अब हमें ये बहुत अच्छे से मालूम है कि चैप्टर से किस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, तो अब हम सीधा मेन बुक से अपने नोट्स को बनाएंगे। मोस्ट ऑफ द सब्जेक्ट्स में आपकी मेन बुक एनसीईआरटी रहती है। अब यहाँ पर मेन बुक से मेरा ये मतलब नहीं है कि आपको जाके बुक पढ़ना है, आप वीडियोस भी देख सकते हैं, Live Classes भी ज्वाइन कर सकते हैं, बुक भी पढ़ सकते हैं, उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। बस मैं आपसे इतना बोलना चाहता हूँ कि नोट्स हमेशा मेन बुक से बनाइए। ये गलती मत करिए कि नोट्स हम किसी रिफ्रेशर से बना रहे हैं या फिर ऐसे सोर्स से बना रहे हैं जो मेन सोर्स नहीं है। वैसे में बहुत सारी चीज़ें स्किप हो जाती हैं, इसलिए नोट्स हमेशा हम अपनी मेन बुक से बनाएंगे। अगर वो एनसीईआरटी है तो एनसीईआरटी से बनाएंगे, अगर वो रिफ्रेशर है तो रिफ्रेशर से बनाएंगे। अब यहाँ पर बच्चे एक बहुत बड़ी गलती कर देते हैं, इसे मैं गलती तो नहीं कहूँगा, लेकिन अगर आप स्मार्ट वर्क नहीं कर रहे हैं तो फिर एक प्रॉब्लम वाली बात है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, मेन बुक पढ़ लेते हैं, उसके बाद नोट्स बनाते हैं। मतलब पहले पूरी बुक पढ़ ली, पहले पूरी वीडियो देख ली, फिर नोट्स बनाते हैं। ऐसे में ना हमारा टाइम बहुत चला जाता है, क्योंकि हमें फिर से चेक करना पड़ता है कहीं कुछ स्किप तो नहीं हो गया, कुछ भूल तो नहीं गए। अगर आप मेरी माने तो आपको पढ़ते पढ़ते नोट्स बनाना चाहिए। Live Classes में भी हम यही करा रहे हैं कि भाई हम पढ़ाते हैं और आपको बोलते हैं साथ में नोट्स बनाओ। पहले हम नोट्स बनाते हैं फिर आगे बढ़ते हैं, क्योंकि जब हम पढ़ते हुए नोट्स बनाते हैं ना तो सारी चीज़ें हमें याद रहती हैं, तो नोट्स में कुछ भी हम स्किप नहीं कर पाते हैं, कुछ भूलते हम नहीं हैं। लेकिन हम बाद में बनाते हैं तो मेहनत भी डबल हो जाती है, टाइम भी डबल लग जाता है, ऐसे में फिर सिलेबस कंप्लीट नहीं हो पाता है। तो अगर आप मेरी माने तो आपको पढ़ते पढ़ते नोट्स बनाना चाहिए, बाकी आपकी मर्जी है। बट अगर आप मेरी माने तो मैं यही बोलता हूँ कि पढ़ते पढ़ते नोट्स बनाना एक बेटर ऑप्शन रहता है। तो ये तीन सिंपल से स्टेप्स रहते हैं जिन्हें अगर आप फॉलो करेंगे तो नोट्स आप बना पाएंगे। अब मैं आपको नोट्स बनाना सिखाता हूं जिससे आपको सारी चीज़ें एकदम क्लियर हो जाएंगी। Political Science का ही एग्जाम्पल हम ले रहे हैं और एंड में फिर कुछ और सब्जेक्ट के भी सैंपल मैं आपको दिखाऊंगा। अब यहाँ पर मैं सीधा एनसीईआरटी पर आ गया हूँ। मैं आपको सबसे पहले बहुत जल्दी जल्दी एकदम शॉर्ट वे में एक्सप्लेन करूंगा, फिर मैं आपको बताऊंगा कि हम नोट्स कैसे बनाते हैं। यहाँ पर Political Science का एक बहुत ही आसान टॉपिक मैंने लिया है, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जिनका Political Science सब्जेक्ट नहीं है, तो आपको भी समझ में आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर मैं टॉपिक पढ़ रहा हूँ कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ डिसइंटीग्रेशन।
यूएसएसआर एक सुपर पावर था जो कोलैप्स हो गया था, डिसइंटीग्रेशन उसका हो गया था, वो खत्म हो गया था। तो उसके बाद हमें क्या आउटकम्स देखने को मिले ये हम पढ़ने वाले हैं। तो मैंने सबसे पहले Question Bank को बहुत अच्छे से पढ़ा, तो मुझे एक चीज़ तो एकदम क्लियर हो गई कि इस टॉपिक से ये क्वेश्चन बार-बार आता है कि आप यूएसएसआर के डिसइंटीग्रेशन के मेन कॉन्सिक्वेंसेस बताइए। तो मतलब ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मुझे अच्छे से इसके नोट्स बनाना पड़ेंगे, एक-एक चीज़ अच्छे से लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो चलिए अब पहले मैं एक्सप्लेन करता हूं, फिर मैं नोट्स बनाना आपको सिखाऊंगा। यहां पर अगर आप अच्छे से नोटिस करेंगे तो यहां पर तीन मेन पॉइंट्स दिए हुए हैं, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। ये मेन पॉइंट्स हैं, मतलब इन्हें तो मुझे लिखना ही है, इन्हें मैं एज अ हेडिंग यूज करूंगा, लेकिन इसके बाद अंदर भी बहुत सारे पॉइंट्स दिए हुए हैं, वो भी मुझे अच्छे से देखना पड़ेंगे। तो मैं आपको दो पॉइंट्स एक्सप्लेन करता हूं, दो मैं आपको नोट्स बनाऊंगा, बताऊंगा कैसे बनाना है, और तीसरा आपको होमवर्क आप बनाएंगे और फिर आप बताएंगे मुझे कि आपसे बना या फिर नहीं बना। तो अच्छे से सुनिए, यहाँ पर दिया हुआ है सबसे पहला एक बहुत मेजर कॉन्सिक्वेंस हमें ये देखने को मिला कि जो कोल्ड वॉर चल रही थी यूएसए और यूएसएसआर के बीच में कोल्ड वॉर चल रही थी, अगर आपको नहीं मालूम है तो वो एंड हो गई। अब यूएसएसआर ही नहीं बचा तो कोल्ड वॉर कैसे रहेगी। तो ये एक मेजर पॉइंट हमें मालूम चला, ये हमें नोट डाउन करना है, अभी मैं आपको बताऊंगा। अब इसके बाद इसी से रिलेटेड नीचे छोटे-छोटे पॉइंट दिए हुए हैं। एग्जाम्पल जैसे यूएसए यूएसएसआर के बीच में आइडियोलॉजिकल डिस्प्यूट भी था, दोनों को लगता था कि जो आइडियोलॉजी मतलब जो उनके सेट ऑफ बिलीफ्स हैं, सेट ऑफ ओपिनियंस हैं, जिस तरीके से वो अपनी गवर्नमेंट को, अपनी इकोनॉमी को रन करते हैं वो बेटर है, तो ये विवाद भी खत्म हो गया। यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट हो गया तो सबको मालूम चल गया कि जो कैपिटलिस्ट सिस्टम है जो यूएसए फॉलो करता था वो बेटर है। एकदम शॉर्ट में एक्सप्लेन कर रहा हूँ, वो बेटर है। फिर इसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है कि इनके डिस्प्यूट में मिलिट्री भी इंगेज थी, तो इन लोग आर्म्स रेस में लगे रहते थे, मतलब एक दूसरे से कंपटीशन करते रहते थे, वेपन्स बनाते रहते थे कि हम आपसे आगे रहेंगे, अगर आपके पास पांच मिसाइल है तो हमारे पास सात होंगी। तो आर्म्स रेस भी देखने को मिलता था और पूरी दुनिया को डर लगता था कहीं फ्यूचर में एक और वर्ल्ड वॉर ना हो जाए। लेकिन जब यूएसएसआर खत्म हो गया तो भाई ये चीज़ भी खत्म हो गई और एक पॉसिबिलिटी आई कि फ्यूचर में हमें पीस भी देखने को मिल सकती है, मतलब हो सकता है जो भी प्रॉब्लम्स चल रही हैं वो पूरी तरीके से खत्म हो जाएंगी। तो पहले उसमें हमें ये पॉइंट्स देखने को मिले, ये मेन पॉइंट और नीचे हमें छोटे-छोटे और पॉइंट्स देखने को मिले। आपको इसी समय लिखते जाना है कि क्या पॉइंट्स आए, लेकिन अभी मैं आपको बाद में बताऊंगा क्योंकि एक बार में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। लेकिन जब आप नोट्स बना रहे होंगे तो जैसे ही आप पढ़ते जाएंगे तुरंत आप लिखते जाएंगे। अब सेकेंड टॉपिक अच्छे से सुनिए। सेकंड निकल कर आता है कि जो पावर रिलेशन था वर्ल्ड पॉलिटिक्स में वो भी चेंज हो गया, मतलब जो पहले था वो अब नहीं है। अब नए नए आइडियाज़ आए, बहुत सारे हमें इंस्टीट्यूशंस में भी चेंजेस देखने को मिले। जो पुराने सेट ऑफ बिलीफ्स थे, पुराने आइडियाज़ थे, वो खत्म हो गए, तो नए आइडियाज़, नए इंस्टीट्यूशंस को जगह मिली, तो उसकी यहाँ पर बात करी जा रही है। तो यहाँ पर देखिए दिया हुआ है कि जब वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ तो दो पॉसिबिलिटीज़ थी।
एक थी कि भाई वर्ल्ड यूनिपोलर हो जाएगा, मतलब सिर्फ यूएसए का दबदबा रहेगा, वही पूरी दुनिया को इन्फ्लुएंस करेगा। और दूसरी पॉसिबिलिटी ये थी कि बहुत सारे ऐसे पावर्स रहेंगे, नेशंस रहेंगे, ऑर्गेनाइजेशन रहेंगे जो पूरे वर्ल्ड को इन्फ्लुएंस करेंगे और हम मल्टीपोलर बन जाएंगे। लेकिन हुआ क्या, यूएसए सोल सुपर पावर बन गया, मतलब एक यूनिपोलर वर्ल्ड हमें देखने को मिला। ये यहाँ पर एक मेन पॉइंट दिया हुआ है, इसको याद रखिए। फिर यूएसए जीत गया, उसका डोमिनेंस आ गया, तो भाई वो कैपिटलिस्ट इकोनॉमी को फॉलो करता था, तो यही डोमिनेंट फॉर्म में आ गई। अब बाकी दुनिया भी इसी को कॉपी करने लग गई, इसी को फॉलो करने लग गई, ये भी हमें देखने को मिला। नए इंस्टीट्यूशन जैसे World Bank, International Monetary Fund भी आगे बढ़कर आए। क्यों बढ़कर आए? वो रिपब्लिक जो पहले यूएसएसआर के साथ थे, वो नेशन जो पहले यूएसएसआर के कैंप में थे, अब वो अलग हो गए एकदम, तो उन्हें शिफ्ट करना था। पहले वो सोशलिज्म को फॉलो करते थे, कम्युनिज्म को फॉलो करते थे, अब उन्हें कैपिटलिज्म में शिफ्ट करना था, तो उन्होंने इन्हीं से लोन लिया था। तो यही उन्हें एडवाइस करते थे कि आपको अपनी इकोनॉमी को कैसे चेंज करना है, तो ये एडवाइजरी बन गए। और साथ में पॉलिटिक्स में भी चेंज देखने को मिला। लिबरल डेमोक्रेसी जो यूएसए फॉलो करता था वो सामने निकल कर आई कि भाई ये बेस्ट तरीका है पॉलिटिकल लाइफ को मैनेज करने का। तो ये हो गया एकदम शॉर्ट एक्सप्लेनेशन, समझ गए आप। अब हम देख लेते हैं कि हम इसको नोट्स में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो देखिए, ये मैं आपके सामने लेकर आया हूं हमारे Live Classes के नोट्स। ये नोट्स हम Live Classes में यूज कर रहे हैं। सबसे पहले हमने हेडिंग दी कि भाई कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ डिसइंटीग्रेशन। अब मैंने आपको बताया था तीन मेन पॉइंट्स थे, तो पहला मेन पॉइंट हमने लिखा end of cold war confrontations. फिर हमने यहां पर लिख दिया आइडियोलॉजिकल डिस्प्यूट। हमने नोट्स में कहीं पर भी ये मेंशन नहीं करा हुआ है कि आइडियोलॉजिकल डिस्प्यूट के बाद क्या हुआ, कैपिटलिज्म जीता या फिर सोशलिज्म जीता, ये हम सबको मालूम है, हमने चैप्टर पढ़ा हुआ है, हमको मालूम है। हमने शॉर्ट में बस इतना लिख दिया कि भाई आइडियोलॉजिकल डिस्प्यूट भी खत्म हो गया। आर्म्स रेस, यहां पर यह भी मेंशन नहीं करा कि आर्म्स रेस बढ़ गई या फिर खत्म हो गई, हम सबको मालूम है, कॉमन सेंस है। तो ऐसे हम Short Notes बनाते हैं, एकदम शॉर्ट शॉर्ट में चीजें लिखते हैं। टेंशन्स इन द वर्ल्ड, मतलब जो भाई बहुत टेंशन चल रही थी, डर चल रहा था, वो भी खत्म हो गया। एक पीसफुल एनवायरनमेंट डेवलप होता हुआ हमें देखने को मिला। तो देखिए इतने बड़े पैराग्राफ को इतने में से हमने लिख दिया और हमें समझ में आ गया। वीडियो अगर आप अभी तक देख रहे हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, कोई भी एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए जिससे यूट्यूब को पता चले कि वीडियो अच्छी है, और फिर हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दूसरा टॉपिक, उसकी भी हमने हेडिंग दी चेंज इन पावर रिलेशंस। तो हमने यहाँ पर लिखा कि भाई आइडियाज़ जो इंस्टीट्यूशंस थे उनमें हमें चेंजेस देखने को मिले, जैसा मैंने आपको बताया। तो देखिए एकदम शॉर्ट में लिख दिया, दो पॉसिबिलिटीज थी, यूनिपोलर वर्ल्ड बन जाएगा या फिर मल्टीपोलर वर्ल्ड बन जाएगा, एकदम शॉर्ट में। और हमने टिक लगा दिया कि भाई यूनिपोलर वर्ल्ड बन गया, लिखा नहीं, सिर्फ टिक लगा दिया, टिक से समझ में आ गया। फिर टिक लगाने के बाद नीचे हमने लिखा यूएस, मतलब यूनिपोलर वर्ल्ड बना तो कौन सुपर पावर बना, एक लौता यूएस।
यूएस बन गया सोल सुपर पावर और इनॉर्मस पावर और प्रेस्टीज इसके पास आ गया। तो एकदम शॉर्ट में ये चीजें लिख दी। फिर हमने क्या लिखा भाई, इकोनॉमिक डोमिनेंस किसका हुआ, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी का। पॉलिटिकल डोमिनेंस किसका हुआ, लिबरल डेमोक्रेसी का। वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ पावरफुल एडवाइजर्स बन गए। अब एक क्वेश्चन आ सकता है, बाद में हम भूल सकते हैं कि कैसे बन गए, तो हमने एरो लगाया, लिख दिया वाई, क्योंकि इन्होंने लोन्स दिया कि भाई अगर आपको कैपिटलिज्म में ट्रांसफर करना है तो हम आपको लोन प्रोवाइड कर रहे हैं, एडवाइस प्रोवाइड करेंगे। इतने से उसमें पूरा टॉपिक कवर हो गया। अब अगर बोर्ड एग्जाम में सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आता है इससे रिलेटेड, तो हम आराम से एक फ्लो चार्ट बना सकते हैं जहां पर ये हमारी मेन हेडिंग हो जाएगी, ये हमारी फर्स्ट हेडिंग हो जाएगी, ये हमारी सेकंड हेडिंग हो जाएगी, और नीचे अगर हम जाएंगे तो ये हमारी थर्ड हेडिंग हो जाएगी। ये तीन हमारी मेन हेडिंग हो जाएंगी और अंदर हमने फिर सब पॉइंट्स भी लिखे हुए हैं कि अगर ये वाला पॉइंट हम लिखते हैं तो उसके नीचे वन टू थ्री इन्हें हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। सेकेंड टॉपिक को लिखते हैं तो ये सारे पॉइंट्स हम एक्सप्लेन कर सकते हैं, और नीचे चले जाते हैं इनको एक्सप्लेन कर सकते हैं, सब कुछ हम एक्सप्लेन कर पाएंगे सेकेंड पॉइंट में। और थर्ड पॉइंट मैंने आपको एक्सप्लेन नहीं करा, लेकिन उसको भी हम आराम से लिख पाएंगे। तो ऐसे हम Short Notes बनाते हैं। अब जैसा कि वीडियो के स्टार्ट में मैंने आपसे बोला था कि मैं आपको बाकी सब्जेक्ट्स के सैंपल भी बताऊंगा, तो जो नोट्स हम Live Classes में यूज़ कर रहे हैं उन्हीं नोट्स के कुछ पेजेस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसे डाउनलोड करिए और देखिए कि Short Notes कैसे बनाए जाते हैं। ये बहुत ही प्रीमियम नोट्स हैं, इनसे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो कुछ पेजेस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रहा है, उन्हें देखिए और उनसे सीखिए। इस वीडियो के लिए इतना ही। पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। आगे जिन भी टॉपिक्स पर वीडियो चाहिए कमेंट सेक्शन में बताइए। ऊपर एंड स्क्रीन में वीडियो डाल रहा हूं कि एक सही टाइम टेबल कैसे बनाया जाता है, तो उस वीडियो को देख लीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको OSWAL GURUKUL का लिंक भी मिल जाएगा। इस वीडियो के लिए इतना ही। साइनिंग ऑफ, गुरु टेहंगुरिया।